हलो, गुद मॉर्निंग माई लिटल स्टार्स, कैसे हो आप सब? लास्ट दे हमने A to H किये थे अल्फाबैक्स, I hope आप सबने घर पे वो प्रैक्टिस की होगी दियर पेरेंट्स, प्लीज आप इनको रोज एक पेज जरूर प्रैक्टिस करवाए अब हम अपना अगला काम शुरू करेंगे हमने फर्स जे A to D तक किया था और नेक्स जे हमने किया था E से लेके H तक आज हम प्रैक्टिस करेंगे E A Ice Cream से स्टार्ण सबसे पहले हम लिखेंगे आई A Ice Cream जे चाजर के का काई अलल वाइ पेरेंट्स प्लीज आप इनको पहले सिंगल डॉट पर प्रैक्टिस करवाए फुल पेज पर इस तर आप इनको पूरे पेज पर डॉट्स लगा कर दे और फिर हम लिखना स्टार्ट करेंगे जैसे मैंने आपको फर्स जे बताया था हमने फर्स ट्री लाइन्स पे अपनी अल्फाबैट कम्प्लीट करनी है ठीक है बच्चे लाइन से बाहर नहीं निकालना इस तरह आपने पूरे लिखना है आई A Ice Cream जे चाजब के काकाई अलल वाइन अगेन आई A Ice Cream जे चाजब के काकाई अलल वाइन अगेन हम लिखेंगे इस तरह आपने रोज ऐसे एक पेज फुल सिंगल डॉट पर प्रेक्टिस करवानी करनी है हम पहले लिखेंगे आई A Ice Cream जे जाजब के काकाई अलल वाइन उसके बाद हम लिखेंगे एम मा मेंगो बचे आपने जब एम लिखना है तो आपने जो तीनों लाइन्स हैं उनको पूरा थ्री लाइन्स तक अटाच करना है किसी ने यहां तक एम की प्रेक्टिस नहीं करनी पूरी बॉटम थ्री लाइन्स तक इनको टच करना है इसी तरह हमने एम उसके बाद एन्स नानेस्ट इस तरह आपने एम और एन का भी फुल पेज बन करना है चीका बच्चे आज हमने पूरे 6 अल्फा बाट्स किये हैं आई से लेकर एन्स तक आप सबने घर पर पूरी प्रेक्टिस करनी हैं ताकि आपको अच्छे से सारा लिखना आ जाए अब हमारी ए से लेकर एन्स तक अल्फा बैर्स हो गया आपने सिंगल सिंगल पर यह लिखना है उसके बाद आपने सिंगल ड़ट पर ए से लेकर एन्स तक फुल प्रेक्टिस करनी है ऐसे करके जिस पर आपने लिखना है ए आ एपर बी बाब बॉल सी का कैट डी डार डॉक इस तरह आपने ए से लिखे एन तक सिंगल सिंगल भी लिखना है ठीक है बच्चे जब ने अच्छे से काम करना है थैंक यू, have a nice day